हाली में लखनव में हुए अवद रोड रेज के इंसिडेंट के बारे में तो सुन ही रहे होंगे जिसका वीडियो भी बहुत वाइरल हुआ है क्या उस औरत ने सही किया अगर उस औरत के जगे पे एक आदमी होता तो सबसे पहले तो उस आदमी को वहाँ पे सारे लोग मारते फिर उसे पुलिस ठाने में लेकर जाती और वहाँ और मारते और वो यही सोचता कि बहुत बड़ी गलती कर दी उसने लेकिन यहाँ पे इस लड़की में जितना हिम्मत था यह दिखके तो ऐसा लग रहा था कि अगर मिलिटरी वाले भी आ जाते तो उन्हें भी मार देती वो वहाँ साफ साफ दीख रहा था कि वो औरत ग्रीन लाइट में गाड़ियों के बीच से रोड क्रॉस कर रही थी और तो भला हो उस आदमी का उसने तो सही वक्त पे ब्रेक मारा सारी की सारी गलती उस औरत की थी लकिन फिर भी ना जाने उसने कितने थपपड उस आदमी को लगा दिये और इगो तो इतना था कि खुदी F.I.R. दर्च कर दिये उस ड्राइवर के खिलाफ और न्यूस रिपोर्टर्स को लाइफ टेलिविजन में भी पूरे confidence के साथ जुट बोल रही थी और ना जाने मैडम कौनसे दुनिया में जी रही है उन रिपोर्टर्स को बोल रही है कि आपके पास पूरी क्लिप कैसे आ सकती है आप कैसे देख सकते हो सब हिम्मत तो बहुत है उस औरत में लाइव में भी ये बोल रही थी कि मुझे हार्ट और किट्नी का प्रॉब्लम है अच्छा है अगर मुझे ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम्स रहते तो शायद मैं तो ऐसे उचल उचल के नहीं मारता मानना पड़ेगा उस आदमी के शेहन शक्ती को जो उसने इतने सारे थपर शेहन कर लिये अगर उसके जगे कोई और दुसरा आदमी होता जिसमें शेहने की शक्ती कम होती तो वो शायद आज जेल में होता इसमें भी एक फेमिनीश ने उस औरत को सपोर्ट किया और बोली की हो सकता है कि वो औरत बुरे वक्त से गुजर रही हो और उसे उस वक्त कुछ समझ में नहीं आया और ये कदम उठाई ठीक है चलो मान लिया उस लड़की को स्ट्रेस था और वैसे भी लाइफ टेलिविजन में उस औरत ने ये भी कहा था कि उसके दिमाग की भी प्रॉब्लम है लेकिन फिर भी बात गुम फिर के वही आ जाती है कि अगर उस औरत के जगे पे एक आदमी होता और वो किसी औरत को मार रहा होता बीच रस्ते में तो शायद इस वक उसका हालत बहुत खराब होता लड़का हो या लड़की, आदमी हो या औरत इन सभी के लाइफ में प्रॉब्लम्स, स्ट्रेस सब होते है और उसे हैंडल करने की जिम्मेदारी तुमारी खुटकी होती है और जो सबसे बड़ी और में चीज़ होती है वो है गलती मानना उस औरत में इतना इगो था कि वो अपनी गलती भी मानने को तैयार नहीं सेम वो जोमेटो के केस की तरह है ये भी सेल्फ रिस्पेक क्या होता है ये एक लड़की से ज्यादा बहतर और कोई नहीं समझ सकता और उस आदमी ने लाइव में आके सिर्फ यही कहा कि उसको उसका सेल्फ रिस्पेक वापिस चीए जो की मुश्किल है पर उस आदमी को मान गए कि वो अपने मा के बताय हुए रस्टे पे चल रहा है और किसी औरत पे हाथ उठाने से उनके मा ने मना किया है अगर इस औरत के मा बापने भी उसे ये चीज़ सिखाया होता तो शायद वो ऐसा करती ही नहीं